harekrishna. आज का बहुत सुंदर दृष्टांत है, ध्यान से सुनिए। लेकिन कल सोमवार 28 अक्टूबर रमा एकादशी है, माता लक्ष्मी की एकादशी है। सब एकादशी का व्रत करना। कार्तिक मास चल रहा है, इस महीने में जल्दी उठिए, मेरी हाथ जोड़ के प्रार्थना है। और कल एकादशी के दिन सुबह साढ़े चार से साढ़े पाँच बजे ब्रह्म मुहूर्त अर्ली मॉर्निंग में उठकर मेरे साथ जप कीजिए, हरि कथा सुनिए, यूट्यूब चैनल damodardas पे लाइव रहकर उठिए। कुछ दिन बचे हैं कार्तिक मास के, सल सोलह सत्रह अठारह दिन, जो भी दिन बचे हैं वो भक्ति में लगाइए। एक पिता था, उसके तीन बेटे थे। उस पिता के पास उन्नीस घोड़े थे। सुनना, बहुत काम की बात चल रही, सुंदर दृष्टांत है। उन्नीस घोड़े थे। उसने कहा भाई, उसने विल बनाई, वसीयत बनाई कि मेरे मृत्यु के बाद ये उन्नीस घोड़े मेरे तीनों बेटे में बांटे जाए। बंटवारा कैसे होगा कि ये उन्नीस घोड़े जो मेरी प्रॉपर्टी है, इसका आधा, उन्नीसवां का आधा हम्म मेरे बड़े बेटे को दिया जाए, और इस उन्नीसवें का चौथा हिस्सा, सुनना पहले आपको समझ में आएगा, इस उन्नीस घोड़ों का चौथा हिस्सा मेरे दूसरे बेटे को, और इस उन्नीस का पांचवा हिस्सा मेरे तीसरे वाले बेटे को। अभी बंटवारा हो नहीं सकता, कैसे करेंगे, घोड़े उन्नीस है। अब पहले पुत्र को उन्नीस घोड़े प्रॉपर्टी का आधा देना था, तो आधा तो साढ़े नौ होता है, साढ़े नौ घोड़े तो होंगे ही नहीं, तो एक घोड़े को मारना पड़ेगा। सबने दिमाग लगाया, प्राणी को तो पिता की तो मृत्यु हो गई, बेटे आपस में लड़ने लगे, मुझे चाहिए हिस्सा, मुझे चाहिए, मुझे चाहिए हिस्सा। दुनिया ऐसी है प्यार प्रिय बंधु, आज लोगों को बड़ों की नसीहत नहीं वसीयत चाहिए। हाँ, याद रखना, इंसान दो चार करोड़ की प्रॉपर्टी जमा तो करके जाता है, लेकिन याद रखना वो चार पांच करोड़ की जो प्रॉपर्टी इंसान बनाता है वो कौन लेके जाता है? वो पीछे वाले लेके जाते हैं। सच्ची बात है। आज लाइट के बिल पर हाउस टैक्स, आपके घर में जो टैक्स रसीद आती है, टेलीफोन का बिल आता है, सब आपके नाम पे है। हमारे जाने के बाद हमारा नाम काटा जाएगा और वो अपना नाम लिखेंगे जो हमारे पीछे वाले हैं, है ना, पीछे वाले। श्री राधे। ये दुनिया, ये संसार है। अब क्या करें, उन्नीस गुणों का बंटवारा कैसे हो? एक संत महात्मा घोड़े पे जा रहे थे, उनको बुलाया गया, महाराज रास्ता निकालो, ये ये बात है। अब सुनते जाओ। महात्मा ने कहा ठीक है, ये तो बड़ा आसान काम है, मैं कर लूंगा। बोला कैसे? बोला भाई कितने घोड़े हैं जो व्यक्ति छोड़ के गया? बोला उन्नीस। महात्मा ने कहा मेरा भी डाल दो, बीस घोड़े कर दो। बोले महाराज आप क्यों घोड़ा डाल रहे हैं, ये तो आपका है ना। बोला डाल तो दो। बीस घोड़े हो गए, बीस। कितने हो गए? बीस।
अब कहा भाई प्रॉपर्टी के कागजात लाओ, लेकर आए उसके विल के, वसीयत के। पहले बेटे को प्रॉपर्टी का आधा दे दो, यही था ना, सुनना, पहले बेटे को प्रॉपर्टी का आधा दे दो। अब घोड़े बीस हो गए उन्नीस में से, आधा मतलब दस घोड़े दे दो भाई, चलो आप आधा हिस्सा लेके निकलो। प्रॉपर्टी का आधा हिस्सा दे दिया, दस घोड़े दे दिए, बीस में से कितने गए? दस गए, बाकी दस बचे। प्रॉपर्टी का चौथा हिस्सा, हाँ पूरी प्रॉपर्टी का चौथा हिस्सा मेरे दूसरे वाले बेटे को दो, तो पूरे बीस घोड़े थे ना अभी, चौथा हिस्सा करिए पांच घोड़े, चौथा हिस्सा कीजिए मतलब पांच घोड़े। बोलो भाई दूसरे वाले बेटे को पांच घोड़े दे दो, पहले वाले को दस दे दिए, दूसरे वाले को पांच दे दिए, बाकी बचे कितने? पांच घोड़े, टोटल बीस हो गए थे, हाँ बीस हो गए थे, पांच घोड़े बचे। तो तीसरे वाले का क्या भाई वसीयत में लिखा था? यही लिखा था कि तीसरे बेटे को प्रॉपर्टी का पांचवा हिस्सा। चलो भाई बीस घोड़े का पांचवा हिस्सा करो, बीस घोड़े का पांचवा हिस्सा मतलब चार होता है, भाई चलो भाई छोटे वाले को चार घोड़े दे दो, बाकी एक घोड़ा बचा, क्योंकि संत के घोड़े को मिला के बीस हो गए। दस पहले वाले ने लिए, पांच दूसरे वाले ने, पंद्रह, चार तीसरे वाले ने, उन्नीस, बाकी बचा एक, वो संत खुद लेके गया, उसी का ही तो था, लेके चला गया, संत ने रास्ता निकाल दिया। बोल बांके बिहारी लाल की जय। इसलिए जीवन में गुरु की जरूरत पड़ती है कि महात्मा हमारे जीवन में समस्याओं का समाधान करते हैं, सत्संग से समस्याओं का समाधान है। और याद रखना, अगर हमारी किसी समस्या का समाधान नहीं है तो गुरु महाराज महात्मा हमारे लिए दुआ मांगते हैं, क्योंकि दुआओं से बढ़कर फिर कोई रास्ता नहीं। खूब इस कार्तिक मास में नाम सिमरन करो, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। धन्यवाद।